तो फ्रेंट्स कैसे हो आप I hope you are all good myself Maniz Kuswa आप देखर अपना चैनल Pharmacy Luck and Welcome back to my YouTube चैनल तो फ्रेंट्स आज की ये वीडियो बहुती सॉर्ट होने वाली है यानि की छोटे होने वाली है लेकिन फ्रेंट्स ये आपके लिए बहुती हेल्पफुल होने वाली है तो फ्रेंट्स इस वीडियो हम देखने वाले हैं वो सारे सपेक्स जो के एंटी अलर्जिक होती हैं तो आपको समझ लिना है कि वो हमारी मेडिसिन है वो एंटी अलर्जिक है यानि की अलर्जिक को ट्रीट करने वाली है तो आए फ्रेंट्स देखते हैं आपने वो सारे ड्रक तो friends हमारे ant्रट्रे मीच्ट होती है तो friends जो किसी इस जटे नहें के पी जुट कर गए एक प्रेशिक्ट स्प्कूर गफ़ुर्प बनाते हैं तो friends हमारा वह tu锑ा सम्द्री लाच से बहुत है आनि वाल चरह तेन ते चcc suic सपिक्स आपको कई किसी मेडिसन के साल्टनायम के लाश्ट में जुड़े हुए दिखते हैं तो आपको समझ लेना है कि यह हमारी मेडिसन है वो सारी anti-allergy गयानि कि यह allergy को treat करने वाली है तो हम सभी सपिक्स को one by one करके देखते हैं और इन सारे सपिक्स को सपिक्स के एक्जामपल देखने वाले हैं कि जो कौनसी मेडिसन होती है जिनके लाश्ट में आयरा मायन टेर डिन और एजन सपिक्स जुड़ा होता है तो आई फ्रेंस देखते हैं अपना सब्सक्स पैदा सपिक्स जो के था हमारा आयरा मायन तो आई फ्रेंस देखते हैं तो तो friends हमारे examples हैं वो है farinamide, bromfarinamide, chlorofarinamide, diclohydramine, friends जीते हमारे medicines के examples जानि हमारे जितनी medicines होंगी जिनका suffix iramide होगा, वो सारी medicines हमारे anti-allergy को होगी, जानि कि allergy को treat करेंगी, तो आजे friends अब हम देखते हैं पना next suffix, तो friends हमारे next suffix है वो है tedin, यानि friends हमाज जितनी medicines होंगी जिनकी last में suffix होगा अब टेडिन होगा, वो सारी medicines हमारे anti-allergy को होगी, तो आजी friends देखते हैं इसके examples, sapro-heptadine, desolorodine, loretadine, और ultoptadine, तो friends जी medicines हैं, जी सारी medicines हमारे anti-allergy को होगी, जानि allergy को treat करेंगी, क्योंकि friends इनके salt name है, उनकी last name हमारा tedin suffix जुड़ा हुआ है, तो friends इसारी medicines हमारे anti-allergy को हैं, तो आजी friends अब देखते हैं, last suffix अपना, तो friends हमारे last suffix है, suffix वो है azone, तो friends जितनी medicines होंगे हमारा, जिनके salt name के last में azone suffix जुड़ा होगा, तो आजी friends देखते हैं, इसके medicines के examples, बीटामेरितासון, डैकजामेरितासון, और हैपलॉरासון, तो friends जितनी medicines के examples हैं, जैनके इसारी medicines हमारे anti-allergy कोई जैनके allergy को treat करेंगे, तो friends आप इन सारी points होंगे, notes साथी साथ बनाते जाएं, क्योंकि friends यहां ही चल करके आपके लिए बहुती useful होने वाले हैं अगर friends आपको salt name जाने कि medicine में salt name brand name क्या होता है अगर जा आपको नहीं पता है तो friends इस वीडियो से पहरे हमने एक वीडियो उनाई है जिसमें हमने salt name brand name discuss किये हैं क्योंकि friends आप इनको सब भी समझ सकते हैं जैसे कि मैंने इस अपिस बताया है किसी salt name के लाश्ट में सब जुड़ते हैं तो वे एक medicine का गुरूब बनाती है तो friends जे चीज़ आपके समझे में तभी आ सकती है तब आपको salt name बता होगा कि medicine में salt name क्या होता है और brand name क्या होता है तो friends इसके लिए उस वीडियो को पहले जागर के देखिएगा उसके बाद ही आपको जिस समझाने वाली है तो friends अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और comment करके जरूर बता है आपको वीडियो हमारी कैसी लगी और friends बेला करने दो आना भूलने हैं जैसे के हर एक वीडियो के नूटिपरिक्शन आप तक पहुंच सके